Hello friends, welcome to my channel. आज हम लोग बनाने जा रहे हैं साइड पॉकेट, cardigan में साइड पॉकेट। साइड पॉकेट बनाने के लिए हम सबसे पहले ये हमारे हम मेरा जो पार्ट है इसमें एट्टी फंदे हैं। पॉकेट बनाने के लिए आप बॉर्डर बना लीजिए, उसके बाद पॉकेट स्टार्ट कीजिए। लेकिन अगर आप बॉर्डर नहीं डालते हैं, जैसे मैंने नहीं डाला है, तो कम से कम फोर फिंगर बनाने के बाद ही आपका पॉकेट स्टार्ट होगा। ये देखिए, आइए हम इसको बनाते हैं। ये मैंने फोर फिंगर बना लिए हैं। इसके बाद आपको पॉकेट, ये इसमें एट्टी फंदे हैं, तो ये देखिए बॉर्डर, बॉर्डर के बाद मैं ट्वेंटी फंदे के बाद पॉकेट स्टार्ट करूंगी और ये लास्ट में भी ट्वेंटी, आप ट्वेंटी फिफ्टी के बीच में रख सकते हैं। और पॉकेट के जो ये होगा ये फोर्टी या थर्टी फाइव ही रखिए, थर्टी फाइव मिनिमम और फोर्टी मैक्सिमम। इससे ज़्यादा अगर आपके पल्ले में फंदे कम हैं तो आप इधर फिफ्टी कर दीजिए ट्वेंटी के बजाय, या इधर कम कर दीजिए, लेकिन पॉकेट की जो दूरी होगी वो फोर्टी थर्टी फाइव के बीच में ही रखिए। ये पॉकेट का स्टैंडर्ड साइज होता है। यहाँ हम ट्वेंटी बना लेंगे। इसके बाद आपको मैं पॉकेट के फंदे उतारना बताती हूँ। ट्वेंटी आप बना के, अगर आपका डिज़ाइन है तो डिज़ाइन बनाते चलिए, प्लेन है तो आप प्लेन बनाइए। फंदे बना लिए हैं। अब आप देखिए पॉकेट के लिए हमें फंदे जो हम बाद में भी उठा सकते हैं, लेकिन शुरू में रखने से डिज़ाइन में ये होता है कि हमारा एक रो में डिज़ाइन सुंदर सा कभी आगे या पीछे नहीं हो पाता, इसलिए आप ये तरीका भी बहुत आसान है फंदे उठाने का। ये देखिए, ये मेरे सीधे हैं, डिज़ाइन है, ये सीधे हैं, तो सीधे बनाने के लिए देखिए ये यहाँ मेरे ट्वेंटी फंदे हो चुके हैं। ट्वेंटी के बाद ये सीधा बनाऊंगी, ये देखिए, फिर हमें सीधा ही बनाना है, तो मैंने इस पे ये डाल दिया है और फंदे पीछे की ओर, फिर सीधे बनाऊंगी। अब मैं उल्टे में दिखाती हूँ, ये हमारे तीन फंदे उल्टे हैं। अगर आपका प्लेन है तो आप प्लेन बनाइए। एक, दो, तीन उल्टे मेरे डिजाइन के अनुसार है। आप प्लेन है तो आप प्लेन बनाइए। मैं इस धागे पे रखते जाती हूँ। ये देखिए, ये खींचने से ये बाद में फंदे पॉकेट में उठाने में सही से काम आते हैं। ये है, अब ये सीधा आ चुका है, इस पे भी मैंने ये डाल दिया फंदे के पीछे की ओर, और अब देखिए सीधा बना दूंगी। दोबारा फिर सीधा है, मैं फिर आगे की इस पे डाल दिया और फिर सीधा।
ये पॉकेट उठा, उठाने के टाइम ये हल्का सा धागा टाइट करके ये मैं सारे उठा लूँगी। इसी तरह आप ये पूरी फोर्टी फंदे यहाँ बॉर्डर से ट्वेंटी या फिफ्टी, मेरे पल्ले में एट्टी फंदे हैं, इसीलिए मैं यहाँ ट्वेंटी रखूँगी। अगर आप फिफ्टी रखना चाहते हैं, सिक्सटी रखना चाहते हैं तो उतना भी आप रख सकते हैं। इससे बीच में पॉकेट आ जाएगा। तो यहाँ बीच के इतने फंदे मैं इसी तरह धागे पे रख लूँगी। ये देखिए, ये मैंने सारे फंदे रख लिए हैं धागे पे। ये हमारा पॉकेट स्टार्ट हुआ है। मैंने बॉर्डर के बाद ट्वेंटी फंदे छोड़े, फिर धागे पे उतार दिए और इधर लास्ट भी ट्वेंटी डाले। और इसके बाद ये देखिए, ये मैंने फोर फिंगर के बाद पॉकेट स्टार्ट किया और फंदे उतारने के बाद भी आप फोर बना लीजिए। ये देखिए, ये जो पोर्शन है ये फोर फिंगर मैंने रखा है। अगर आप सिलाई में चाहते हैं तो ट्वेंटी फाइव, कम से कम ट्वेंटी फाइव सिलाई रखा डालिए ताकि ये पॉकेट में थोड़ी सी गहरापन आ जाए। ट्वेंटी फाइव फंदे या आप फोर फिंगर इस तरह से भी कर सकते हैं। यहाँ से हम बॉर्डर फिर डिवाइडेड करेंगे। पहले हम ये ट्वेंटी फाइव फंदे बना लेते हैं। ये देखिए, ये मेरे ये धागे पे उतारने के बाद लगभग फोर फिंगर हो चुके हैं। मैंने ट्वेंटी फाइव सिलाई डाली है। ट्वेंटी फाइव सिलाई से कम नहीं, या आप इस तरह से फोर फिंगर भी डाल सकते हैं। और आपको ये धागा बॉर्डर के बगल तक उतारना है, बाद में ऊपर में हम कटिंग करते हुए ट्वेंटी छोड़ेंगे। यहाँ आप ये ट्वेंटी फंदे छोड़ने के बाद आप यहाँ लास्ट बॉर्डर तक में जितने भी फन, फंदे हैं आप उस तरह से पूरे डाल दीजिए। और यहाँ देखिए, अब मैंने, अब मुझे पॉकेट की कटिंग करनी है। ये मेरी लेफ्ट साइड के पल्ले हैं और ये मेरे राइट साइड के। राइट साइड में इधर से इधर जाना होगा और लेफ्ट साइड में यहाँ से इधर आना है पॉकेट को। तो ये ट्वेंटी फाइव फंदे जो मैंने लास्ट में छोड़े हैं, उसके बाद आप सिक्स एट कुछ भी बॉर्डर के लिए रखिए और उसके बाद यहाँ दो को एक कीजिए और कटिंग इधर से इस तरह से तिरछा होगी। ये मेरे ट्वेंटी फंदे जो मैंने लास्ट में छोड़े थे वो हैं, और सेवन मेरे डिजाइन के अनुसार सेवन फंदे बॉर्डर के लिए सही है, तो मैं सेवन डाल रही हूँ, आप सिक्स एट कुछ भी डालिए। और बॉर्डर से पहले आप दो फंदे को एक कीजिए। ये मेरे डिजाइन के हैं ये, और ये एक, मतलब दो इस तरह से सिलाई डालिए सीधे में।
और अगर आपका यहाँ उल्टा डिज़ाइन में बन रहा है तो आप उल्टे में घटाइए। इसी इसी साइड से घटाना है आपको, चाहे फंदे, जैसे मेरे डिज़ाइन में यहाँ पे दो उल्टे थे तो मैं उल्टे करके कर लेती, यहाँ सीधे थे तो मैंने सीधे किए। इसके बाद आप देखिए, मुझे सेवन फंदे इस डिज़ाइन में यहाँ तक में सेट हो रहा है तो मैं सेवन बॉर्डर बनाऊँगी। मेरे नीचे बॉर्डर एक उल्टा एक सीधा, मैं वही डाल रही हूँ, आपका जो भी बॉर्डर हो आप वो डालिए। सीधा तीन, चार, पाँच, छ और सात। आप सेवन, एट कुछ भी बॉर्डर डाल सकते हैं। ये हमारा बॉर्डर हुआ और हमें ये नहीं बनाना है अब। ये आप धागे पे उतारना चाहते हैं या आप सिलाई पे रखना चाहते हैं तो ऐसे भी रहने दीजिए, क्योंकि बिनने में कोई प्रॉब्लम नहीं होती। और अब हम ऐसे पलट गए। अब देखिए यही बॉर्डर है, हमें इसी को बनाना है। फिर मैं ये सेवन फंदे बॉर्डर बनाऊँगी और अपने डिजाइन के अनुसार पूरी रो कंप्लीट करूँगी। हमें उल्टे रॉन्ग साइड से हमें बिल्कुल नहीं घटाना है, हमें सीधे में उसी तरह से दो फंदे को एक करना है। और इसी तरह ये रो मैं कंप्लीट करूँगी। और आप देखिए ये कटिंग तब तक होगी जब तक आपको बॉर्डर के बगल में ट्वेंटी और या आपको फिफ्टी ट्वेंटी के बीच में, अगर आपके आपके इस पार्ट में कम, मेरे में एट्टी है तो मैं ट्वेंटी ही रखूंगी क्योंकि फिफ्टी मेरा थोड़ा ज़्यादा बड़ा पॉकेट बन जाएगा। तो आप ट्वेंटी और फिफ्टीन के बीच में कुछ भी हो, आप इस बॉर्डर के बाद ये कटिंग आप तब तक करते हुए चले जाइए जब तक कि आप यहाँ पे आपको ट्वेंटी फंदे ना बचे। ये देखिए यहाँ मेरे ट्वेंटी दोनों बॉर्डर छुड़ा के बीच में ट्वेंटी फंदे बचे हुए हैं और ये मेरी लेंथ भी लगभग पूरी हो चुकी है। आप ट्वेंटी के बजाय फिफ्टी, सिक्सटी, एट्टी कुछ भी यहाँ रख सकते हैं। अब इसके बाद आप बैक साइड से ये जो मैंने धागे पे रखे हैं इसे उठाना है और यहाँ तक यहाँ तक तो आप प्लेन बना सकते हैं। अगर आपका प्लेन है तो आप पूरी तरह प्लेन बनाइए, लेकिन अगर डिजाइन है तो आप जो ये सिलाई पे मैंने फंदे रखे थे ट्वेंटी फंदे, यहाँ तक प्लेन बना लीजिए, ऊपर डिजाइन डाल लीजिए, या इस साइड से डिजाइन डालिए और प्लेन, क्योंकि ये डिजाइन यहाँ तिरछा है तो ये दिखना शुरू हो जाता है, इसलिए आप इधर डिजाइन डाल दीजिए ये देखिए, ये मैंने इतना दूर प्लेन बनाया जहाँ तक वो कटिंग थी। उसके बाद आधे में, ये मेरा पॉकेट का पार्ट है, आधे में मैंने डिज़ाइन डाला और आधा प्लेन किया। और यहाँ से जहाँ से वो दिखना शुरू हो जाए, मैं एक एक फूल बढ़ाते चली गई। पहले सबसे पहले आप फंदे उठाइए। फंदे उठाने के लिए ये आप हल्का सा, बहुत आसान है, हल्का सा धागा को टाइट कीजिए और जो भी हैं, ये देखिए। इसी तरह यहाँ तक बॉर्डर के बगल तक जो मैंने धागे लगाए हैं, आप पूरी सिलाई पे डालिए और एक दूसरा ऊन लगा के बिनना शुरू कीजिए। और ये ध्यान रखिए कि डिज़ाइन आगे की ओर इस साइड से। और जब आप ये यहाँ तक प्लेन या डिज़ाइन जो भी आपका मर्ज़ी हो यहाँ बनाएँ, तो इस धा, इस सिलाई के पास आने के बाद जैसे ही आपका फूल एडजस्ट किया हुआ है उस तरह करते हुए आप आगे की ओर बढ़िए। ये देखिए पीछे का प्लेन मेरा पूरा हो चुका है। अब मैं इसी सिलाई से ये जो इस तरह से जो डिज़ाइन बन रहा है, देखिए ये मेरे डिज़ाइन दो को एक इस तरह से हो रहे हैं, तो यही करते हुए मैं यहाँ हल्का धागा टाइट कर दीजिए ताकि ज्वाइंट हो जाए। ये प्लेन बनेगा। ये डिज़ाइन मैं कंप्लीट करूँगी और उधर से आते हुए इस पे भी पूरा ये हमारा बैक है पॉकेट का, पूरे में अगर डिज़ाइन डालना है तो आप पूरे में डालिए, और अगर आपका प्लेन स्वेटर है आगे तो फिर पीछे प्लेन बनाइए। और इसी तरह इसे बनाते हुए आप यहाँ तक आइए पॉकेट के ऊपर जो मैंने ऊपर छोड़ा हुआ, फिर ये दोनों एक साथ होगा। ये देखिए ये मेरा पूरा पैकेट भी बन चुका है और ये पूरी लेंथ हो चुकी है। आप फुल से भी गिन सकते हैं और इस तरह से भी बराबर करने से बिल्कुल बराबर हो जाता है। ये बॉर्डर है, इस बॉर्डर को आप पहले बना लीजिए। उसके बाद ये ये वाले फंदे जो हमने ट्वेंटी फंदे बीच में छोड़े थे और ये जो साइड से बॉर्डर है ये भी, और जितने जितने ये टोटल फंदे हैं इतने ही ये टोटल फंदे दोनों एक दूसरे के साथ इस तरह से हम दोनों सलाइयों के फंदे को जैसे हम बंद करते हैं सारे स्वेटर में, आप इसी तरह बनाइए। ये देखिए दो दोनों, ये उल्टा है मेरा, तो उल्टा को हम उल्टे से दोनों सिलाई के फंदे को अगर उल्टा डिज़ाइन में आ रहा है तो आप दोनों फंदे को उल्टा, दोनों सिलाई के फंदों पे इस तरह से सिलाई डालिए, उल्टा बनाइए। और ये मेरे डिज़ाइन में अब सीधा आ गया। सीधा में भी देखिए, इस फंदे में और इस फंदे में दोनों में एक साथ सिलाई डालनी है, निकालनी है, ये बंद हो गया। फिर सीधा है, फिर सीधा इस तरह से। और अगर उल्टा आता है, देखिए यहाँ पे उल्टा है तो मैं फंदे आगे की ओर करूँगी, ये देखिए। और ये भी सीधा है मेरे डिज़ाइन में। और अगर आपका प्लेन है तो पूरी इसी तरह, ये देखिए उल्टा भी आ गया। तो हम उल्टा को इस तरह से दोनों फंदे को एक साथ सिलाई में डाल के निकाल के ये बीच के फंदे सारे बंद हो जाएँगे और हम डिज़ाइन ऊपर करके आगे बढ़ते चले जाएँगे। ये हमारा पूरा पैकेट कंप्लीट हो चुका है। ये देखिए, ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा पॉकेट कंप्लीट हो चुका है। और ये ऊपर जो डिज़ाइन है इसे आप आगे बढ़ते हुए चले जाइए। बैक में आपको इसमें हल्की सी सिलाई करनी है इस तरह से बॉर्डर के बगल से होते हुए, और यहाँ जो थोड़ा सा पार्ट है इसका भी सिलाई करनी है। और हमारा पॉकेट कंप्लीट हो गया। मेरे पॉकेट बनाने का डिज़ाइन आपको पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you very much.